Hi friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आप सबके लिए लेके आए हैं क्लास ट्वेल्थ का हिस्ट्री का कुछ क्वेश्चन आंसर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो क्वेश्चन आंसर है वो 2022 में पूछा गया है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और हम सारे वी वी आई क्वेश्चन भी देते रहेंगे और आप लोगों को एग्ज़ाम में एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं छूट कर आएगा। आप लोग हमारे साथ बने रहिए और आप लोगों को गेस पेपर भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ढक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ? 1875 ईस्वी में। कॉर्नवालिस कोड कब बना? सत्रह सौ तिरानवे। दामिन ई कोह क्या था? भूभाग। महालवाड़ी भूराजस्व व्यवस्था किसके द्वारा लागू की गई है? विलियम बेंटिंक। संथाल विद्रोह का नेता कौन था? सिद्धू कान्हू। फ्रांसिस बुकानन कौन था? सर्वेक्षक। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? 1600 एडी। लक्ष्मीबाई के गोद लिए गए पुत्र का नाम क्या था? दामोदर राव। जगदीशपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? कुंवर सिंह। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? पामर्स्टन। निम्न में कौन हड़प्पा सभ्यता का नगर नहीं है? विजयनगर। विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब की थी? सत्रह सौ चौरासी। दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष की? उन्नीस सौ इक्कीस। धोलावीरा किस राज्य में है? गुजरात। मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? सिंधी। हड़प्पा सभ्यता का विशाल स्थानागार किस नगर में पाया गया है? मोहनजोदड़ो। पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन एक नदी आता है? साहित्य। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? भोगवा। त्रिपिटक किस धर्म का साहित्य है? बौद्ध धर्म। राज राजतरंगिणी किसने लिखा था? कल्हण। मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ छह। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? सी राजगोपालाचारी।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थाप की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। जय हिंद का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस। द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस। पाकिस्तान एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में कब अस्तित्व में आया? चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर। भारत कब गणतंत्र हुआ? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? वल्लभ भाई पटेल। पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन था? लियाकत अली। अंगुत्तर निकाय के अनुसार महाजनपदों की संख्या कितनी थी? सोलह। मगध साम्राज्य की स्थापना किसने की? बिंबिसार। चंद्रगुप्त मौर्य का शासन काल क्या था? तीन सौ तेईस से दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व। विक्रमादित्य की उपाधि किस सम्राट ने ग्रहण की थी? चंद्रगुप्त दो। अशोक किस वंश का शासक था? मौर्य वंश। मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? संस्कृत। पुराणों की संख्या कितनी थी? अठारह। आश्रम व्यवस्था में कितने प्रकार के आश्रमों का उल्लेख है? चार। अश्वमेध यज्ञ का आयोजन क्यों किया जाता था? शाही संप्रभुता के लिए। चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ? उन्नीस सौ बाईस। शेर ए पंजाब के नाम से किस जाना जाता है? लाला लाजपत राय। साइमन कमीशन भारत कब आया? उन्नीस सौ अट्ठाईस। निम्न में से कौन सा आंदोलन दांडी मार्च के शुरू हुआ? सविनय अवज्ञा आंदोलन। दांडी किस राज्य में स्थित है? गुजरात। महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कब कहाँ शुरू किया? चंपारण। उन्नीस सौ बयालीस में कौन सा आंदोलन हुआ? भारत छोड़ो आंदोलन। रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस। बंगाल के विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ ग्यारह। पानीपत के प्रथम युद्ध के बाबर ने किसे पराजित किया? इब्राहिम लोदी।
अकबर ने दरबार का प्रख्यात गायक था तानसेन। ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? यमुना। सुलह ए कुल की नीति किसकी थी? अकबर। किस मुगल शासक ने हिंदुओं पर जेजी जजिया कर हटाया? अकबर। रूस में भारत विधा का जनक किसे कहा जाता है? जी एस लेबेदेव। यूनेस्को द्वारा किस वर्ष हम्पी विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया? उन्नीस सौ छियासी। विजयनगर का महानतम शासक कौन था? कृष्णदेव राय। हम्पी किस राज्य से संबंधित है? विजयनगर। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? तेरह सौ छत्तीस। आइन ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? पाँच। दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित की? मुहम्मद बिन। गुलबदन बेगम ने किसके आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा? अकबर। बादशाह नामा किसने लिखा? अब्दुल हमीद लाहौरी। फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया? अकबर। अकबर ने किस सन में दीन ए इलाही चलाया? पंद्रह सौ बिरासी। अकबर का संरक्षक कौन था? बैरम खां। भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? बाबर। भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर। अकबर के समकालीन इतिहासकार कौन थे? बदायूनी। महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? पाँच सौ चालीस ईस्वी में। दिसंबर दिगंबर एवं श्वेतांबर किस धर्म के संबंधित है? जैन धर्म। सांची मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? रायसेन। प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत किस शासक ने की? अशोक। अकबरनामा किसकी थी? आखिर किसकी कृति थी? अबुल फजल। शेरशाह ने चौसा के युद्ध में किसे पराजित किया? हुमायूं। पीपल किस पित्तल किस धातु का होता है? तांबा। जहांगीर का शासनकाल कब था? सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी। अकबर ने काल में भूमि को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया था? चार।
नवरल किसके दरबार में था? अकबर। रामानंद के रामानंद के शिष्य कौन थे? रैदास, कबीर, धन्ना एवं पीपा, इनमें से सभी। तलवंडी किसकी जन्म स्थान था? नानक। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ था कहाँ है? अजमेर। काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ? कबीर। बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है? कबीर। हेनसांग किस देश का यात्री था? चीन। तहकीक ए हिंद किसकी यात्रा वृत्तांत है? अलबरूनी। मौर्य काल का प्रसिद्ध यूनानी यात्री कौन था? मेगास्थनीज। अलबरूनी किसके साथ भारत आया? महमूद गजनी। कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया? जहांगीर। बहादुर शाह ज़फ़र को किस बहादुर शाह ज़फ़र को देश निकाला कर कहाँ भेजा गया? रंगून। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. व्यपगत के सिद्धांत का संबंध किससे है? डलहौजी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किस तिथि को आरंभ हुई? दस मई। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? बम्बई। इंडिया गेट का का इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ? उन्नीस सौ इकतीस। भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? अठारह सौ तिरपन। वास्को डी गामा भारत कब आया? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। ब्रिटिश शासक काल में भारत ने धर्म प्रवास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? दादा भाई नौरोजी। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। भगत सिंह को फांसी कब दी गई? तो तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में। आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हम जब भी वीडियो बनाएं तो आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए।